हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO। दोस्तों, एसओएल के अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के फाइनल ईयर के रिज़ल्ट 26 दिसंबर से आना स्टार्ट हुए हैं और आज के टाइम में भी 2 जनवरी को मॉर्निंग में मैं सुबह वीडियो बना रहा हूँ। अभी भी बीए प्रोग्राम का रिज़ल्ट आना बाकी है और एक्स स्टूडेंट का रिज़ल्ट आना बाकी है जो कि सेकेंड ईयर रिपीट कर रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम थोड़ा इग्नू और एसओएल में थोड़ा कंपैरिजन करेंगे कि आपको किस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहिए। अब दोस्तों, बहुत से ऐसे भी बच्चे हैं जो ग्रेजुएशन कंप्लीट करी है हाल ही में उन्होंने, लेकिन उनका एडमिशन Masters में भी हो चुका है बिकॉज उनको इस बात की नॉलेज थी कि इग्नू प्रोविजनल एडमिशन प्रोवाइड कर रहा है। इस बात की नॉलेज थी कि डीयू या फिर एसओएल में जो एडमिशन होते हैं उसके फॉर्म पहले ही निकल जाते हैं, ठीक है। तो इस वजह से बहुत से बच्चों का Masters में एडमिशन हो भी चुका है, फिर चाहे वो एसओएल हो या फिर इग्नू हो। लेकिन अभी भी बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो Masters में एडमिशन लेना चाहते हैं और अब उनके सामने कोई भी रास्ता नज़र नहीं आ रहा है बिकॉज उन्होंने ना तो डीयू का फॉर्म फिल करा था और ना तो उनको इग्नू के बारे में एज सच नॉलेज थी। हालांकि मैंने वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करी थी कि इग्नू सेकंड ईयर की मार्कशीट पर प्रोविजनल एडमिशन दे रहा है, बट स्टिल आप लोगों ने शायद किसी भी रीज़न की वजह से एडमिशन ना लिया हो उस टाइम पर। तो आज मैं थोड़ा कंपैरिजन करने वाला हूँ इग्नू और एसओएल पर। तो सबसे पहली चीज़ दोस्तों यार देखो, डिग्री दोनों की सेम है, पढ़ाई दोनों की ऑलमोस्ट सेम ही है। और आप ये सोचकर बैठे हो कि यार मैंने एसओएल में एडमिशन ले लिया, इग्नू में लेना चाहिए था, पढ़ाई के बेस पर या डिग्री के बेस पर, तो आप ये मत सोचो आपने एसओएल में एडमिशन ले लिया दिस इज़ वेरी गुड, या इग्नू में ले लिया this is also very good, ठीक है। लेकिन कुछ पॉइंट्स हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा। तो सबसे पहली चीज़ दोस्तों, एसओएल में जो एडमिशन होते हैं वो आपके दो तरीके से होते हैं, मेरिट बेस और एंट्रेंस बेस, ठीक है। Merit base in the sense आपने ग्रेजुएशन डीयू से ही करी हो, आपने ग्रेजुएशन डीयू से ही करी हो और जिस सब्जेक्ट में आप Masters करना चाहते हैं उसी सब्जेक्ट में करी हो। लाइक आप एमए पॉलिटिकल साइंस में जाना चाहते हो तो डीयू से आपने graduation BA honours pol science ही किया हो। अगर आपने बीए प्रोग्राम किया है किसी भी यूनिवर्सिटी से, डीयू से भी या फिर किसी और भी यूनिवर्सिटी से, तो उस केस में आपको एंट्रेंस देना होगा। चाहे आप एसओएल में एडमिशन लेना चाह रहे हो या रेगुलर में लेना चाह रहे हो या फिर एनसी वेब में लेना चाह रहे हो, ठीक है। तो एसओएल में दो तरीके से एडमिशन होते हैं, मेरिट और एंट्रेंस। और अगर आपने ग्रेजुएशन बीए प्रोग्राम किया है और आप एडमिशन Masters में लेना चाहते हो किसी भी सब्जेक्ट में, तो उस केस में आपको एंट्रेंस दे के आना होगा। एक तो ये चीज़। दूसरी चीज़ इग्नू की बात यह है कि इग्नू में एंट्रेंस नहीं होता है।
इग्नू में डायरेक्ट एडमिशन फॉर्म आप फिल करते हो, ठीक है, डायरेक्ट डॉक्यूमेंट सबमिट करते हो और डायरेक्ट फ़ीस पे करते हो एडमिशन फ़ीस। उसके कुछ टाइम बाद आपका एडमिशन 101% कंफर्म हो जाता है अगर आपने डॉक्यूमेंट ठीक से अपलोड करे हैं तो। कई बार थोड़ा टाइम लग जाता है, एक महीने से ज़्यादा लग जाता है कई बार एडमिशन कंफर्म होने में, बट वो कंफर्म ज़रूर होता है अगर आपने डॉक्यूमेंट ठीक से अपलोड करे हैं। एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरी चीज़, एस के अंदर जो कोर्सेज हैं वो एम ए हिंदी है, एम कॉम है, एम ए हिस्ट्री है, एम ए पॉलिटिकल साइंस है और एम ए संस्कृत है। टोटल पाँच कोर्सेज एस ऑफ़र करता है। वहीं इग्नू की अगर मैं बात करूं तो इग्नू में वैरायटी बहुत ज़्यादा है कोर्सेज़ की। Masters लेवल पर भी इग्नू बहुत सारे कोर्सेज प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो आप इसमें से चूज़ कर सकते हो। आप प्रोस्पेक्टस का लिंक मैं एक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, चाहो तो एक बार उस प्रोस्पेक्टस को ज़रूर देखना इग्नू की, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिनके ग्रेजुएशन में मार्क्स अच्छे नहीं आए होते हैं। ग्रेजुएशन वो कंप्लीट तो कर लेते हैं बट उनके मार्क्स 50 परसेंट भी नहीं बनते, और वो होते हैं जनरल कैटेगरी के बच्चे। अब एस का क्या सीन है कि भाई एटलीस्ट ग्रेजुएशन में 50 परसेंट मार्क्स आपको लाने होंगे, तब जाके आपका एस में एडमिशन होगा, ठीक है। ये बेसिक क्राइटेरिया है, ग्रेजुएशन में 50 परसेंट मार्क्स लाओ, फिर हम देखेंगे कि भाई आप मेरिट के थ्रू आ रहे हो या एंट्रेंस के थ्रू आ रहे हो, वो आपके कोर्स पर डिपेंड करता है। बट इग्नू के अंदर ऐसा नहीं है। इग्नू के अंदर आपको सिर्फ ग्रेजुएशन में पास होना ज़रूरी है हर सब्जेक्ट में, मार्क्स की ऐसी कोई ख़ास रिक्वायरमेंट नहीं है। एस का एक चीज़ मैं आपको समझा दूं, जो S C S T category के बच्चे हैं उनके लिए उनके लिए मार्क्स की रिक्वायरमेंट एस में एडमिशन लेने के लिए नहीं है। और वहीं S C S T category के जो बच्चे हैं, अब ऑफ कोर्स इग्नू में जनरल, O B C, S C S T किसी के लिए भी नहीं है मार्क्स की रिक्वायरमेंट, लेकिन इग्नू में एक और चीज़ है, इग्नू के अंदर S C S T category वालों के लिए फ़ीस में रिलैक्सेशन मिलता है। समझे मेरी बात? फ़ीस उनको नहीं पे करनी पड़ती, ये बात है इग्नू में। तो ये कुछ कंपैरिजन है, अभी और भी डिस्कशन कर रहा हूँ मैं। अच्छा, अब थोड़ा यहाँ पे हम स्टूडेंट फ्रेंडली चीज़ों के बारे में बात करते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट के बारे में बात करते हैं। देखो यार, एस का जो रिज़ल्ट होता है ना, वो हमेशा लेट आता है। अब वो क्यों आता है यार, उसके ऊपर बहुत सी डिस्कशन करी जा सकती है, लेकिन मैं आपको ऊपर ऊपर से आपको बता रहा हूँ कि एस का जो रिज़ल्ट है थोड़ा लेट आता है, ठीक है। हालांकि Masters कोर्सेज में उतना आपको शायद प्रॉब्लम ना हो, बट फिर भी रिज़ल्ट लेट आने की वजह से हो सकता है आपका यूजीसी का नेट का एग्ज़ाम रुक जाए, आपका यूजीसी नेट क्लियर हो जाए, आप किसी पीएचडी के लिए जाओ तो हो सकता है रिजल्ट आपका टाइमली ना आया हो, बट इग्नू का जो रिजल्ट है विद इन 45 डेज वो डिक्लेयर कर देते हैं या विद इन 50 डेज वो डिक्लेयर कर देते हैं। इग्नू का जो रिजल्ट है हमेशा फेस मैनर में आता है, एक साथ आपका रिजल्ट नहीं आएगा। किसी दिन आपका दो सब्जेक्ट का आ गया, फिर तीन सब्जेक्ट का आ गया, ये सारा क्राइटेरिया है। अच्छा, इग्नू के अंदर असाइनमेंट होते हैं, एस के अंदर असाइनमेंट नहीं होते हैं। ये भी चीज़ आपको समझनी पड़ेगी कि भाई इग्नू में असाइनमेंट जो है इग्नू का बहुत ही क्रूशल पार्ट है। विदाउट असाइनमेंट सबमिशन आप इग्नू की डिग्री कंप्लीट नहीं कर सकते हो। वहीं एस में असाइनमेंट नहीं होते हैं। Masters कोर्सेज पर S study material provide नहीं करता है, इग्नू प्रोवाइड करता है। हालांकि इग्नू क्या करता है कि कई बार आपको बाय पोस्ट से सेंड कर देगा स्टडी मटेरियल और कई बार आपको आपके रीजनल सेंटर पे जाकर परचेज करना पड़ेगा स्टडी मटेरियल, ठीक है। अच्छा, अब देखो कई बार कई बार क्या होता है जब आपका रिजल्ट आता है तो आप अपने सब्जेक्ट के मार्क्स से खुश नहीं होते, आप चाहते हो कि यार नहीं इसको मैं रीचेक करवाऊंगा। तो रीचेक का जो सारा प्रोसीजर है उसके लिए आपको एसओएल कैंपस फिजिकली विजिट करना पड़ेगा। वहीं इग्नू की अगर मैं बात करूं तो इग्नू में वो सारा प्रोसीजर ऑनलाइन है, आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है। पहले ऑफलाइन प्रोसीजर था, लेकिन पिछले दो साल से ये प्रोसीजर भी कंप्लीट ऑनलाइन कर दिया है इग्नू ने। I hope कि एसओएल भी आने वाले टाइम में ऑफलाइन कर दे, बट नहीं, एसओएल का क्या है, पहले आपको वहाँ पे कैंपस में जाना पड़ेगा, अपने मार्कशीट सब सब कुछ वेरीफाई करवानी पड़ेगी, फिर ऑनलाइन फ़ीस पे करनी पड़ेगी, फिर फ़ी रिसिप्ट अटैच करके फिजिकली आपको यूनिवर्सिटी में सबमिट करनी पड़ेगी। ये रीचेकिंग का प्रोसीजर मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है आपकी ग्रेजुएशन या Masters वाली लाइफ में, ठीक है। कोई क्योंकि कई बच्चे अपने मार्क्स से संतुष्ट नहीं होते और Masters में बहुत से बच्चों का ये स्कोप होता है कि यार एटलीस्ट 55% मार्क्स मेरे को मेंटेन करने हैं ताकि मैं यूजीसी नेट या सीएसआईआर नेट के लिए कम से कम एलिजिबल हूँ, या 60% मेंटेन करने हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में भी रखते हैं बहुत से बच्चे जो Masters कर रहे होते हैं। अब एक और चीज़ है, एसओएल के अंदर जो एग्ज़ाम होते हैं या एनसीवेब के अंदर भी जो एग्ज़ाम होते हैं वो सेमेस्टर मोड में होते हैं, first semester, second semester, third and then fourth. वहीं इग्नू के अंदर जो एग्ज़ाम होते हैं वो एनुअल मोड में होते हैं, साल में एक बार आपके एग्ज़ाम होंगे इग्नू के अंदर, ठीक है। तो ये भी थोड़ा आपको समझना पड़ेगा कि बहुत से बच्चे क्या होते हैं वो जॉब्स कर रहे होते हैं अपने साथ में, अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए वो कोई भी छोटी मोटी या प्राइवेट फर्म में जॉब कर रहे होते हैं। तो जॉब के साथ साथ वो Masters भी ऑफ कोर्स करना चाहते हैं बहुत से बच्चे। तो वो ये सोचते हैं कि यार कहाँ जाऊँ, मेरे को मास्टर करनी है, अगर मैं एसओएल में एडमिशन लेता हूँ तो मेरे सेमेस्टर मोड में एग्ज़ाम होंगे, हर सेमेस्टर में मेरे पास एग्ज़ाम का बर्डन होगा। वहीं इग्नू में ऐसा कोई एज सच बर्डन नहीं होगा। अगर आप शुरू से थोड़ा थोड़ा प्रिपेयर करते चलोगे तो आप साल में जो एक बार एग्ज़ाम इग्नू के होते हैं उसके लिए रेडी हो सकते हो। But at the same time आपको ये भी सोचना पड़ेगा कि इग्नू के अंदर असाइनमेंट भी होते हैं। आपको थोड़ा बहुत टाइम निकाल कर, बल्कि थोड़ा बहुत नहीं, अच्छा खासा टाइम निकाल कर असाइनमेंट भी प्रिपेयर करने होंगे, क्योंकि अगेन मैं रिपीट करता हूँ, असाइनमेंट के बिना पर आपको इग्नू पास नहीं कर सकता, डिग्री आपको नहीं मिलेगी। ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर एक और चीज़ आपको समझनी है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, एस में जब आप एडमिशन ले लेते हो उसके बाद फर्स्ट सेमेस्टर का एटलीस्ट एग्ज़ाम फॉर्म आप भर देते हो, यानी कि सपोज़ करिए आपने न्यू एडमिशन लिया है एस में, आपने फर्स्ट सेम का एग्ज़ाम फीस भी भरती सारी सब्जेक्ट्स की, जितने भी सब्जेक्ट आपके कोर्स में हैं। अब अगर उनमें से किसी एक या दो सब्जेक्ट में आप अपेयर ना हो पाए तो यार आप सोचोगे यार इन दोनों सब्जेक्ट की फ़ीस मेरे को जब मैं नेक्स्ट टाइम दोबारा से अपेयर होऊंगा तो इन दोनों सब्जेक्ट की भी फ़ीस देनी होगी। लेकिन भाई इग्नू का थोड़ा अगर हम बात करें, इग्नू का केस ऐसा है, आपने एडमिशन ले लिया, एडमिशन लेने के बाद एग्ज़ाम फॉर्म अलग से आपको भरवाया जाएगा। उस एग्ज़ाम फॉर्म में आपको सब्जेक्ट चूज़ करने होंगे। अब आप सब्जेक्ट चूज़ करते वक्त या अपने माइंड में ये चीज़ रख सकते हो कि यार मैं कौन-कौन से सब्जेक्ट देने के लिए एलिजिबल हूँ या प्रिपेयर्ड हूँ। अब सपोज़ करिए आपके एम ए पॉलिटिकल साइंस में छः सब्जेक्ट हैं फर्स्ट ईयर में, आपको लगता है कि नहीं यार चार सब्जेक्ट तो मेरे क्लियर हैं, यार ये दो सब्जेक्ट मेरे से नहीं हो रहा है फ़िलहाल, तो आप क्या करना, चार सब्जेक्ट का फॉर्म भरना, खाली फीस खाली चार सब्जेक्ट की ही भरना, दो सब्जेक्ट की फ़ीस ही नहीं भरना आप, है ना। तो उसको करके आप चार सब्जेक्ट का पेपर दे सकते हो और बाकी के जो दो सब्जेक्ट आपके रह जाते हैं वो आप नेक्स्ट सेशन में दे सकते हो आफ्टर सिक्स मंथ। जी हाँ, एस में अगर सपोज करिए किसी सेमेस्टर में आपका कोई पेपर रह गया या बैक आ गई तो उसका एग्ज़ाम आप नेक्स्ट सेमेस्टर साइकिल में दोगे एक साल के बाद, बट इग्नू में आप छः महीने के बाद वो पेपर दे सकते हो, ये भी चीज़ है। अच्छा, एस में आपने फर्स्ट ईयर क्लियर कर लिया, उसके बाद सेकेंड ईयर के फॉर्म आपने सपोज करिए नहीं भरे, तो उस केस में आपको एक साल रुकना पड़ेगा। वहीं इग्नू में अगर आप ऐसे हरकत करते हो कि भाई फर्स्ट ईयर क्लियर कर लिया, देन सेकंड ईयर के लिए जो रजिस्ट्रेशन होता है वो आपने नहीं करा, तो आपके सिर्फ छः महीने वेस्ट होंगे, क्योंकि इग्नू साल में दो बार एडमिशन लेता है, चाहे वो न्यू एडमिशन हो, चाहे वो री रजिस्ट्रेशन हो, चाहे वो एग्ज़ाम हो, साल में दो बार चीज़ें होती हैं। तो ये सब चीज़ें आपको दिमाग में रखनी है। और बाकी लास्ट में ये भी बताना चाहता हूँ कि एस के जो एग्ज़ाम होते हैं वो एस कैंपस में ही होते हैं, दिल्ली में ही होते हैं, और मेनली Masters कोर्सेज के I think S campus में ही होते हैं। वहीं इग्नू के जो एग्ज़ाम होते हैं ऑल अक्रॉस द कंट्री होते हैं। आप देश के किसी भी कोने में बैठे हों, कुछ दो तीन जगहों को छोड़कर ऑलमोस्ट हर जगह इग्नू के सेंटर हैं, एग्ज़ाम सेंटर हैं, रीजनल सेंटर हैं, स्टडी सेंटर हैं, हर जगह एग्ज़ाम होते हैं, पढ़ाई भी हर जगह होती है। ठीक है, तो यही सब कुछ कंपैरिजन मैं आपके साथ करना आया था। अब लास्ट में ये भी बता दूं कि यार फॉर्म कब निकलते हैं। देखो यार, एस के जो फॉर्म हैं, अब अगर आप फाइनल ईयर में हो, अभी मुझे नहीं पता, अगर आप एस में एडमिशन लेना चाहते हो ना तो जब आप फाइनल ईयर में होते हो तभी आपके फॉर्म निकल जाते हैं। डीयू के जो रेगुलर के फॉर्म होते हैं वही एस के सेम फॉर्म होते हैं। बहुत से बच्चे हर साल ये चीज़ मिस कर जाते हैं कि यार उनको पता ही नहीं होता कि एस के फॉर्म है कौन से। तो भाई एस के फॉर्म वही होते हैं जो रेगुलर के फॉर्म दिल्ली यूनिवर्सिटी निकालती है, जिसमें आपका एन सी वेब, रेगुलर और एस इंक्लूड होता है। वहीं इग्नू के जो फॉर्म है साल में दो बार निकलते हैं, एक जुलाई सेशन में, एक जनवरी सेशन में। अभी thirty first December two thousand twenty one तक जुलाई सेशन के एडमिशन चल रहे थे जो कि क्लोज हो चुके हैं। अब आई होप जनवरी सेशन के एडमिशन बहुत ही जल्द शुरू होने वाले हैं, जिसके ऊपर आपको मैं वीडियो ज़रूर बनाकर दूंगा। एस के फॉर्म अब कब निकलेंगे ये भी आपको जानने की इच्छुक होगी। तो देखिए डीयू के जो फॉर्म हैं वो नॉर्मली मई के लास्ट तक निकलते हैं या जून के फर्स्ट वीक तक निकलते हैं। तो मई जून का आप वेट करिए, मई जून तक ही आपके डीयू के फॉर्म निकलेंगे। हो सकता है जल्दी निकल जाएं, लेकिन हर बार ये मिथ बनता है कि यार इस बार डीयू जल्दी फॉर्म निकालेगा, जल्दी फॉर्म निकालेगा, बट वो निकालता नहीं है, वो अपने टाइम पर ही निकालता है मई के एंड तक। ठीक है, तो ये सब कुछ क्राइटेरिया था दोस्तों एस और इग्नू का। आई होप आपके अगर कुछ चीज़ें समझ में आती हों तो वीडियो को शेयर कर सकते हैं, कुछ क्वारीज हों तो इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो अभी के लिए वीडियो में इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को शेयर करिएगा। Thank you.